गीता ज्यान हमारे जीवन में एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है। यह हमें अनंत ज्यान का दर्वाजा खोलती है। यह हमें बताती है कि कैसे हम सही तरीके से जीवन जी सकते हैं। गीता में कहा गया है कि हमें केवल कर्म करने का अधिकार है, परिणामों पर हमें कोई अधिकार नहीं है। इसका मतलब है कि हमें सही कर्म करने की प्रेरणा मिलनी चाहिए, परिणामों से परेशान होने की नहीं। गीता में मन, शरीर और आत्मा के संबंध पर भी बताया गया है। मन से संयम, शरीर से सेवा और आत्मा से प्रेम करना सीखना चाहिए। परमात्मा की आत्मा होती है। समस्त मानवों को सही मार्ग पर चलने के लिए हमें शरीर से प्रेम करना सीखना चाहिए।